नमस्कार, मैं उमेश कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपनी YouTube channel HK knowledge and more पर। मैं बात करने जा रहा हूं एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक जो कि एग्रीकल्चर साइंस बेस्ड है। साइंस के उन स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंस रखता है जो इंसेक्ट का स्टडी करते हैं, अध्ययन करते हैं। मैं बात कर रहा हूँ इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ इंसेक्ट का। अगर इससे पहले आपने मेरे द्वारा अपलोड की हुई वीडियो इंसेक्ट क्लासिफिकेशन नहीं देखे हैं तो पिछले वीडियो में जाके आप देख सकते हैं। मैंने आर्थ्रोपोडा और इंसेक्टा का क्लासिफिकेशन वहाँ पर बताया, कुछ एग्जाम्पल देकर। <clears throat> उसके बाद मैं इस वीडियो में बात कर रहा हूँ इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ इंसेक्ट्स के बारे में। वीडियो को बड़े ध्यान से और गौर से देखिएगा, इसमें कई ऐसे आ, आ, एक इंसेक्ट आपको देखने को मिलेंगे जिसके बारे में आप तो पहले जानते भी होंगे और हो सकता है कि कई ऐसे होंगे जिसके बारे में आपको पता भी नहीं होगा। तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है पैट जो एग्ज़ाम देते हैं एग्रीकल्चर बेस पे और जो नीट की एग्ज़ाम देते हैं उनके लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो उम्मीद करूंगा वीडियो आप बड़ी बारीकी से और अंत तक पूरा देखेंगे। वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको नए वीडियो ऐसे ही आपको प्राप्त होते रहे। तो हम बात करते हैं इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ इंसेक्ट के बारे में। अब सबको पता है कि ह्यूमन बींग्स जो होता है और जो इंसेक्ट होता है उन सबका घनिष्ठ संबंध होता है। आप बोलेंगे आप कि बताइए कौन से इंसेक्ट को मनुष्य पाल के रखता है, तो जी हाँ, इंसेक्ट की कई प्रजातियां ऐसी हैं जिसमें मनुष्य इंसेक्ट को पालता है, अपने प्रोडक्शन के लिए, उत्पाद के लिए पालता है, कई प्रकार के उत्पाद प्राप्त करने के लिए पालता है, औषधियाँ प्राप्त करने के लिए पालता है। तो ऐसे कई इंसेक्ट मिलेंगे और उसमें से कुछ इंसेक्ट ऐसे भी होंगे जो जिसकी उपस्थिति, जिसका प्रेजेंस ह्यूमन बींग्स को चढ़ने पर मजबूर कर देता होगा, उनको मारने पे उतारू हो जाते हैं लोग। ठीक है, इसलिए यहाँ पर घनिष्ठ संबंध बताया गया है मनुष्य और इंसेक्ट के बीच में। आपको पता होना चाहिए कि इस पृथ्वी पर ऐसे कोई भी मनुष्य नहीं होगा जिसके रहन सहन पर किसी भी प्रकार के इंसेक्ट का प्रभाव ना पड़ा हो। मनुष्य के अनेक रोगों से, कृषि से, उनके उद्योगों से, इंडस्ट्री से, घरों में और आपके घरों में प्रतिदिन रहन सहन से अनेक कीट का घनिष्ठ संबंध रहता है। ठीक है, आप ऐसा नहीं कह सकते कि आपका घर पूरी तरह से स्वच्छ और साफ है। इतना साफ तो हो नहीं सकता कि कोई इंसेक्ट ना रहे वहाँ पर। मानव के लिए कीटों का महत्व इतना अधिक है कि इसका अध्ययन एक अलग ही शाखा में किया जाता है। इसको बोलते हैं एंटेमोलॉजी बोलते हैं। याद रखेंगे, कीट का अध्ययन जिस शाखा के अंतर्गत किया जाता है वो होता है एंटोमोलॉजी। एंटोमोलॉजी के अंतर्गत कीट का अध्ययन किया जाता है। इसको कीट विज्ञान कहते हैं। इसके लिए एक अलग ही शाखा विकसित कर दी गई है, इसी शाखा के अंतर्गत अध्ययन करते हैं। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस को हम दो भागों में बांटकर आप अध्ययन करेंगे। मैं सबसे पहला पार्ट यहाँ पर ले रहा हूँ इकोनॉमिकल इम्पोर्टेंस के बारे में जब भी बात करते हैं हम लोग, हमको पता होना चाहिए कि हम उसमें लाभ और हानि दोनों पढ़ें। तो मैं पहले बात करता हूँ हानि का, फिर बात करेंगे लाभ का। कीटों से हानि, ठीक है, क्या डिसएडवांटेज है ये देखिए, क्या डिसएडवांटेजेस है वो देखेंगे आप लोग। ये जो मैं बताने जा रहा हूँ इसको complete plant and then animal and then human beings based बताऊंगा आपको, ठीक है। डिसएडवांटेज ऑफ इंसेक्ट, ठीक है, क्या क्या डिसएडवांटेज रखता है आप सबको पता होना चाहिए। कीटों की लगभग 1.4% जो स्पीसीज़ है वो मनुष्य के लिए हानिकारक होती है, आपको पता होना चाहिए। कितनी स्पीसीज़? 1.4% की जो स्पीसीज़ है इंसेक्ट की, ये मनुष्य के लिए काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल हो सकता है। लेकिन ये बात आपको पता होना चाहिए, हमें बहुत बड़ी व विविध प्रकार की हानि पहुंचा देते हैं 1.4%। लगे तो ऐसा सोचे तो बहुत कम है, अरे 1.4%, लेकिन याद रखना ये 1.4 ही इतना ज़्यादा नुकसान पहुंचाने के लिए काफ़ी है जिसकी कल्पना आप नहीं कर सकते। इन हानिकारक कीटों को हम यहाँ पर कुछ श्रेणी बनाकर अध्ययन करेंगे। सबसे पहले जाएंगे हम क्रॉप पेस्ट के लिए, ठीक है ना। <clears throat> फर्स्ट इसमें अध्ययन करते हैं हम क्रॉप पेस्ट। क्रॉप पेस्ट कृषि के लिए हानिकारक कीट, ठीक है। कृषि के लिए हानिकारक कीट के बाद में हम लोग जाएंगे मनुष्य और पालतू पशुओं के लिए हानिकारक कीट में, ठीक है। उसके बाद उपयोगी वस्तुओं के विनाशकारी कीट में जाएंगे। तो पहले आता है क्रॉप पेस्ट। क्रॉप पेस्ट कहने का मतलब होता है कृषि के लिए हानिकारक कीट। इसको भी हम कई शाखाओं में बांटकर अध्ययन कर सकते हैं। फॉर लाइक is आप एक शाखा आप ले सकते हैं यहाँ पर, इसके अंतर्गत पौधों को कुतरने वाले कीट के रूप में ले सकते हैं, शेविंग प्लांट पेस्ट, पौधों को कुतरने वाले कीट। पौधों को कुतरने वाले कीट में सबसे पहला नाम आप भी समझ गए होंगे, आप लोग देखे भी होंगे, सुने भी होंगे। इसमें कई सारे कीट आते हैं। जैसे एक होता है लोकास्ट, इसके बारे में चर्चा मैंने लास्ट वीडियो में किया था, सिस्टो सरका, याद आया? क्या बोलते हैं इसको? टिड्डा, ग्रासहॉपर बोलते हैं, ठीक है ना। ये कीट जानते होंगे, ये प्लांट को कुतर सकता है, मतलब पौधे के किसी भी भाग को, पत्ती को, फल को, टहनी की, उनकी कोमल दानों को भी खाने वाले होते हैं। जिस जगह पर टिड्डी का दल बैठ जाती है उस जगह पर कई मील तक फसल को बर्बाद कर देती है, फसलों का नामो निशान नहीं मिलेगा आपको। लोकस सिस्टोसर्का जो है टिड्डी की एक प्रजाति है, ऐसे कई प्रजाति आती है इसमें, ठीक है। नेक्स्ट आता है जिसको हम लोग बोलते हैं पोटैटो और ग्राम कटवर्म, कटवर्म एग्रोटिस, इसको बोलते हैं आलू कटवी या कजरा पिल्लू बोलते हैं। ये हल्का मटमैला रंग का, ब्राउन कलर का एक मोथ होता है, स्पेशल प्रकार का मोथ है ये, पतंगा है, याद रखना, मोथ है, ठीक है ना। आ, जो रबी की जितनी भी फसल होती है, मतलब इस सीज़न, विंटर सीज़न में जो बोई जाती है, चना, गेहूँ, गोभी, मूंगफली, गेहूँ, आलू, मटर वगैरह, इसके लिए तनों को भूमि के पास चबा चबा कर नष्ट कर देते हैं। आलू कटवी या कजरा पिल्लू के नाम से इसको जाना गया है, ठीक है। नेक्स्ट आता है इसमें आ, जो और इंसेक्ट है, ये होता है राइनोसीरस बीटल बोलते हैं, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, राइनोसीरस बीटल। ये जो राइनोसीरस बीटल होता है, ये नारियल की पत्ती को कुतर कर नष्ट करने वाला होता है। राइनोसीरस बीटल याद रखेंगे, नारियल की पत्ती को कुतर कर नष्ट करने वाला होता है। नेक्स्ट होता है इसमें जिसको हम लोग बोलते हैं red pumpkin, red pumpkin beetle, red pumpkin beetle और रेफिडोपल्पा फोस फो फिकोलेटिस। रेड पंपकिन बीटल एक लाल कद्दू बीटल के नाम से जाना गया है इसको, ठीक है। कीट की एक प्रजाति रेपिडोपल्पा फिकोलेट्स करके आता है। ये एनिमल एक ऐसा एनिमल है, ये एक ऐसा इंसेक्ट है जो कि तरबूज है, सीताफल है, कद्दू है, तोरई, लौकी, करेला, ककड़ी, टिंडा है, खीरा है, उसको खाकर नष्ट करने वाले एनिमल्स के रूप में जाना जाता है। ये हो गया चिविंग प्लांट पेस्ट, अर्थात ये हो गया पौधों को कुतरने वाले कीट। अब दूसरा इसमें आता है जिसको हम लोग कहते हैं पौधों का रस चूसने वाला कीट, पौधों का रस चूसने वाला कीट, piercing sucking plant seed pest, ऐसा कह सकते हैं, पर्सिंग सकिंग प्लांट पेस्ट, ठीक है। ये जो पर्सिंग सकिंग प्लांट पेस्ट है, पौधों का रस चूसने वाले कीट है। इसमें कई प्रकार के एनिमल आपको देखने को मिल सकते हैं। जैसे एक होता है आ, पायरीला, जानते होंगे आप लोग। ये जो पायरीला होता है ये आ, एक प्रकार का मौत होता है, पतंगा होता है जो गन्ने की पत्ती और तने का रस चूसता है। इसकी गिडार, गिडार मतलब सुंडनुमा जो संरचना रहती है वो गन्ने में जगह जगह सुराग बना देती है, होल बना देती है, जिससे गन्ने की वृद्धि रुक जाती है और गन्ना ऊपर से साफ दिखता है, सुथरा, साफ सुथरा दिखता है, लेकिन अंदर सूख गया रहता है, उसमें रस की मात्रा बहुत कम होंगी, ठीक है। क्लियर है। ये शुगर केन वगैरह में आपको देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट सेकंड आता है इसमें जिसको हम लोग कहते हैं राइस बग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? राइस बग। राइस बग या इस में जो इंसेक्ट है वो लेप्टोकोरिसा है, लेप्टोकोरिसा है। ये जो चाल की गंधी बोलती है हिंदी में इसको, राइस बग, चाल की गंधी, एक खटमल जैसा बग होता है, एक विशेष प्रकार का बग है। धान की बालियों में कच्चे बीजों का रस चूसकर इन्हें नष्ट करने वाला बीज के, नष्ट करने वाले कीट के रूप में होता है। ठीक है, इसमें नेक्स्ट और आता है जिसको बोलते हैं आप लोग रेड कॉटन स्टेनेस, स्टेन्स कह सकते हैं आप लोग, रेड कॉटन स्टेन। ठीक है, इंसेक्ट का नाम है डिसडेरकस, कपास का झांगा बोलते हैं इसको हिंदी में। ये खटमल जैसा लाल रंग का कीट होता है। कपास की पौधों की पत्तियों को, उनकी डोंडी को, जो बड्स लगते रहता है, कलिकाएं रखते रहती है उनकी नलिकाओं को भी, और वहाँ से रस चूसने वाला ये रहता है। ठीक है, नेक्स्ट इसमें आपको देखने को मिलेगा आ, शुगर कैन वाइट फ्लाई बोलते हैं जिसको हम लोग, मतलब गन्ने की लाही, sugar cane white fly, sugar cane white fly बोलते हैं। ठीक है, एल्यूरोलोबस ये देखने को मिलता है, गन्ने का लाही। ये मक्खी, ये मक्खी है एक प्रकार का, जो गन्ने का रस, रस चूसने वाला रहती है, सक करने वाला रहती है। नेक्स्ट फिफ्थ आता है, इसको बोलते हैं हम लोग पेंटेड बग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पेंटेड बग। पेंटेड बग में आपको देखने को मिलेगा बैगरेडा सुंड, इसको काला सुंडर बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? काला सुन, काला सुंडर बोलते हैं, बैगरेडा काला सुंडर बोलते हैं। ठीक है, काला सुंडर धब्बेदार काला सा बग होता है, जो कि गाजर, मूली, गोभी वगैरह और शलजम वगैरह की पत्ती को, टहनी का रस चूस कर उसे सुखाने में प्रमुख कार्य करता है ये। ठीक है, नेक्स्ट आता है इसमें जिसको बोलते हैं कैबेज एफिड्स बोलते हैं, कैबेज एफिड्स। ये जो गोभी का चेपा कहलाता है, ये सरसों है, गोभी की प्रजाति है, उसके तनों और फलों का रस चूसने वाला होता है। नेक्स्ट आता है इसमें <clears throat> मैंगो लीफ हॉपर बोलते हैं जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, mango leaf hopper, mango leaf hopper. ये जो मैंगो लीफ हॉपर है, ये इसकी एक प्रजाति है एडियोसिरेकस, आम का तेला या लासी बोलते हैं इसको। यह बग आम की कोमल टहनियों को, कलियों को और चूसता है, और जो बौर लगता है ना आम में, फूल लगता है, उसको नष्ट करने में प्रमुख कंटेंट के रूप में, अवयव के रूप में काम करता है, प्रमुख क्रियाकलाप करने वाले के रूप में ये काम करता है। ठीक है, जिससे आम की फसल प्रभावित होती है। तो, तो ये तो था रस चूसने वाले कीट। अब कुछ आता है पौधों के तनों को खोखला बनाने वाला कीट, पौधों के तनों के लिए। ठीक है, तो फॉर स्टेम तने को छेद करने वाले कीट के रूप में क्या क्या मिलेंगे आपको देखना। तने को छेद छेद करने वाले में इसमें कई प्रकार के आ, मिलेंगे। जैसे एक होता है कॉर्न बोरर बोलते हैं जिसको हम लोग। कॉर्न बोरर कॉर्न मक्का बोरर। कॉर्न बोरर जो होता है आ, इसमें आपको देखने को मिले कुछ प्रजाति जैसे होता है चिलो एंड चिलो एंड पायरस्टा। ठीक है, ये इसकी प्रजाति आती है, मक्का बेधक बोलते हैं, ये मौत होता है एक प्रकार का, इसके जो लार्वा होते हैं मक्का और ज्वार के तन को खोखला बनाने में आ, आ, अपनी एक्टिविटी दर्शाता है। नेक्स्ट आता है sugar cane stem borer, sugar cane stem borer, ठीक है, sugar cane sugar cane stem borer होता है। आ, इसमें आरजी एक एनिमल है, आर्जीजिया करके आता है। इसमें ये भी एक मौत होता है एक प्रकार का, इसके जो लार्वा होता है, जो गन्ने होते हैं ना, शुगर कैन होते हैं और बाजरे होते हैं, इसके तने को भीतर से खोखला करने वाला होता है। नेक्स्ट इसमें जो और एनिमल देखने को मिलता है वो ग्राम कैटरपिलर के रूप में देखने को मिलेगा आपको। ग्राम कैटरपिलर, चने का गिडार बोलते हैं जिसको हम लोग, कैटरपिलर देखने को, ग्राम कैटरपिलर देखने को मिलेगा। इसमें एक प्रजाति होलिंथस करके आता है, होलिंथस करके आता है, ये आपको देखने को मिलेगा चने का गिडार। इसके कारण ये भी एक प्रकार का मौत है, पतंग है। इसके जो लार्वा होते हैं चने के, अरहर के, टमाटर के, तंबाकू के तनों को खोखला कर देता है। ठीक है, नेक्स्ट आता है इसमें, उसको बोलते हैं हम लोग गेहूं की हेसियन मक्खी बोलते हैं, हेसियन फ्लाई। क्या बोलते हैं? हेसियन फ्लाई। ये जो हेसियन फ्लाई है ऑफ वीट, ये फाइटोफेगा करके एक एनिमल आता है, उसमें उसके कारण ये आपको देखने को मिल सकता है। छोटी-छोटी मक्खी के लार्वा होते हैं जो कि गेहूं के तने में घुसकर गेहूं को खोखला बना देता है। अभी आपने देखे होंगे गेहूं की बुआई किए होंगे, गेहूं सड़ गया, उसको दाने को ध्यान से देखना, मिट्टी से अंदर बाहर निकाल कर आपको देखने को ये मिलेगा कि उस वो छेद हो गया रहता है, अंदर से खोखला हो गया रहता है, ऐसा दिखाई देगा। ये हेसन फ्लाई की वजह से होता है। उसके जो लार्वा रहते हैं उसके अंदर के मटेरियल को खा के नष्ट कर देता है, जिसके कारण उपज प्रभावित हो जाती है। गेहूँ का जो आप बीज डाले रहते हैं वो उगा हुआ दिखाई नहीं देगा। एक होता है पैडी स्टेम बोरर। क्या होता है? Paddy stem borer. Paddy stem borer जो कि धान वगैरह की जो फसल है उसके तने को भेद कर डेड हार्ट में परिवर्तित कर देता है। मतलब सुखड़ी बोलते हैं ना आप लोग, पैडी स्टेम बोरर, वो इसी प्रकार के एनिमल्स की वजह से आपको देखने को मिलता है। सुखड़ी रोग जो हो जाता है ना, ठीक है, जिसमें दाने चावल आपको दिखाई नहीं देंगे। ठीक है, नेक्स्ट आता है इसमें आ, आप आ, सुने होंगे cotton stem borer.
कॉटन स्टेम बोरर, ये जो कॉटन स्टेम बोरर है ये कपास तना भेदक कहलाता है। ये बीटल होता है एक प्रकार का, इसके जो लार्वा होते हैं तने को भेद कर उसी में प्यूपा बना देता है, कपास तना भेदक बोलते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट इसमें जो देखने को मिलेगा आपको ब्रिंजल स्टेम बोरर भी देखने को मिलेगा, ब्रिंजल स्टेम बोरर। ये जो ब्रिंजल स्टेम बोरर है मतलब भटा तना भेदक या बैगन तना भेदक, ये हल्का पीला सफ़ेद रंग का गिडार होता है जो कि बैगन के तने को प्रभावित करने वाला होता है, ठीक है। एक और गिडार होता है जिसको आप लोग बोलते हैं छाल खाने वाले गिडार, bark eating, bark eating caterpillar, इंड्रेबेला करके आता है, इंडरबेला करके आता है। गंदे रंग का बादामी गिडार होता है, तने की छाल को खाकर पीछे एक नली सी, एक नाली सी बनाता जाता है जिसमें बुरादा सा पदार्थ छोड़ता जाता है या आम व नींबू के पौधों को अधिक हानि पहुंचाता है। क्लियर है। नेक्स्ट इसमें आता है, नेक्स्ट इसमें आपको देखने को मिलेगा सिर्पोफेगा, आ, ये एक प्रजाति है सिर्पोफेगा निवेला, सिर्पोफेगा निवेला। ये कीट होता है गन्ने की तने के ऊपरी गांठ को भेदन कर लेता है, मतलब गांठ में क्या करता है, छेद कर देता है, सुराग बना देता है, अंदर, अंदर ही अंदर पूरे तने को खोखला बना देता है, जिसके कारण सूख जाता है, उसका विकास रुक जाता है। इसके अलावा जो आपको एग्रीकल्चर में और देखने को मिलेगा वो लीफ के लिए मिलेगा, लीफ को नुकसान पहुंचाने वाले कीट के लिए, लीफ को कुतरने वाले, लीफ को खाने वाले। तो इसमें जो आपको देखने को मिलेगा वो क्या-क्या मिलेगा देखिए, ठीक है। एक होता है जिसको आप लोग कहते हैं राइस ग्रास हॉपर बोलते हैं, rice grasshopper, rice grasshopper धान का टिड्डा बोलते हैं। इसके लार्वा जो होते हैं और इसके जो शिशु होते हैं, निम्फ जो होते हैं वो, और प्रौढ़, सभी का काम होता है धान की बालियों को खाना, ठीक है, धान की पत्तियों को, सॉरी, धान की पत्तियों को डैमेज करना, धान की पत्तियों को खाना, ऐसा कह सकते हैं आप, समझ सकते हैं, ठीक है। इसमें नेक्स्ट आता है जिसको बोलते हैं राइस हिस्पा बोलते हैं, राइस हिस्पा। ये जो राइस हिस्पा है ये छोटी काली नीले रंग की एक विशेष प्रकार की बीटल होती है जो धान की फसल की पत्तियों को हानि पहुंचाने में अपनी भूमिका निभाती है। नेक्स्ट मस्टर्ड एफिड बोलते हैं, नाम से स्पष्ट आप समझ गए होंगे किसके लिए हानिकारक है ये मस्टर्ड एफिड्स। हल्के, आ, हल्की आ, हरी सफ़ेद रंग की एफिड होती है जो कि ब्रासिका कुल के जो सरसों होती है, ब्रासिका कैम्पेस्ट्रिस होती है, उसकी पत्ती को प्रभावित करती है। नेक्स्ट थर्ड इसमें देखने को मिलता है आपको mustard sawfly, mustard sawfly, mustard sawfly जो होता है ये कीट काले रंग का गिडार होता है, कैटरपिलर होता है, जो कि सरसों की जाति के कुछ पौधों की पत्तियों को खा जाता है। ये क्लियर है, ये हो गया लीफ। लीफ के बाद में आता है कुछ और इंसेक्ट होते हैं जो फसलों के फ्रूट, फ्लावर एंड सीड पर अटैक करता है। फ्रूट फ्लावर और सीड पर अटैक करता है, ठीक है। तो ये भी देख लीजिए आप लोग फटाफट, ठीक है। देखिए क्या क्या आता है इसमें। स्पॉटेड रोल वर्म बोलते हैं जिसको हम लोग आ, कपास की सुरही बोलते हैं। स्पॉटेड रोल वर्म एरिस बोलते, एरियास बोलते हैं जिसको हम लोग कपास का कीड़ा भी बोलते हैं, तथा कपास का कीड़ा भी आता है इसमें, पिंक बोल वार्म भी आता है, पेक्टिनोफोरा करके आता है एक प्रजाति, वो इसमें काम करता है। ये इसके जो मौत होते हैं, ला, इसके जो लार्वा होते हैं वो कपास के फूल फल और बीज में घुसकर उन्हें खोखला बना देता है अंदर से, ठीक है। नेक्स्ट आता है मिली बग बोलते हैं जिसको हम लोग, मिली बग सुने होंगे आप लोग अधिकतर। मिली बग छोटा सफ़ेद कीट जो होता है इन्फ्लोरेसेंस या पुष्पक्रम और फूलों को नुकसान पहुंचाने वाला होता है। नेक्स्ट थर्ड, इसमें जो आपको दिखाई देगा आपको ब्लू बटरफ्लाई दिखाई देगा, ब्लू बटरफ्लाई, ब्लू बटरफ्लाई, ये जो ब्लू बटरफ्लाई है ये हल्के छोटे रंग का कैटरपिलर होता है जो कि फूलों को खाने वाला होता है, कम फूलों को ही नष्ट कर देता है ये, ठीक है। कॉटन बग होता है next, cotton bug, cotton bug कपास की कलियों को, फूलों को प्रभावित करने वाला होता है। क्लियर है। तो ये हो गया किसको प्रभावित करने वाला, flower, food, fruit and then seed को प्रभावित करने वाला। नेक्स्ट होता है जो कि रूट्स को प्रभावित करता है। किसको प्रभावित करने वाला, रूट्स को प्रभावित करने वाला, ठीक है। रूट्स मतलब जड़, रूट्स को प्रभावित करने वाले कीट में आपको क्या क्या देखने को मिलेगा, इमाइलोसेरा डिप्रेसेला करके आता है इसमें, ठीक है। क्या आता है, इमाइलो, इमाइलो सॉरी इमाइलो सेरा डिप्रेसेला, डिप्रेसेला ये कीट आता है, पीले सफ़ेद रंग का कैटरपिलर होता है जो गन्ने की जड़ को प्रभावित करती है, ठीक है। नेक्स्ट इसमें आपको जो देखने को मिलेगा वो और कीट में डॉर्सिथीनस ह्यूगेली करके मिलेगा, डॉर्सिथीनस ह्यूगेली ये कीट मिलेगा, ठीक है। डॉर्सिथीनस ह्यूगेली इस कीट के जो लार्वा होते हैं और निम्फ जो होते हैं वो सेब की जड़ को खाकर खोखला बना देती है उसको, जिससे पैदावार प्रभावित हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट आपको देखने को मिलेगा इसमें आ, आ, पौधों की बीमारी को फैलाने वाले कीट, ठीक है ना। ये तो फूल वाले हो गए, ठीक है। और बीमारी फैलाने वाले जो डिसीज़ फैलाने वाले हैं, जो प्लांट में डिसीज़ उत्पन्न करता है वो कीट देखिए, प्लांट में डिसीज़ के लिए डिसीज़ उत्पन्न करने वाले, रोग उत्पन्न करने वाले कीट। इसमें कई कीट तो मिलेंगे, लेकिन कुछ जैसे होते हैं वायरस की कुछ प्रजाति है, वायरस कुछ मोल्ड की प्रजाति है, ठीक है, कुछ बैक्टीरिया की प्रजाति है। ये सारे आ, आ, से होने वाले अनेक रोग कीटों के द्वारा फैलते हैं। मतलब वायरस से होने वाला रोग हो, मोल्ड के द्वारा, बैक्टीरिया के द्वारा हो, सब किसके द्वारा फैलते हैं, इंसेक्ट डिस्पर्सल, कीट के द्वारा प्रकीर्णन होता है, कीट के द्वारा ये फैलाव होता है इसमें। क्लियर है? ये तो हो गया पौधों के लिए हानिकारक कीट, ठीक है। अब अब बात करते हैं हम लोग मनुष्य एवं पालतू पशुओं के लिए हानिकारक कीट का। मनुष्य एवं पालतू पशु के लिए भी कई हानिकारक कीट, देखिए मनुष्य के लिए जो हानिकारक कीट है वो क्या क्या है मनुष्य और पालतू पशुओं के लिए, ठीक है। ये फर्स्ट डिसएडवांटेज ऑफ इंसेक्ट में आप क्रॉप पेस्ट पढ़ रहे थे आप लोग, ठीक है, क्रॉप पेस्ट। और सेकंड में मैं यहाँ पर नोट कर रहा हूँ आपके लिए, सेकंड जो होगा ये ह्यूमन एंड जितने भी प्रकार के आपके घर में जो पालतू पशु है उनके लिए, जो पेट एनिमल होते हैं उनके लिए, पेट एनिमल को रोग या के लिए हार्मफुल कीट के बारे में पहले पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। एक कीट होता है जिसको आप लोग कहते हैं एनोइंग इंसेक्ट बोलते हैं, ये तो जानते ही होंगे एनोइंग इंसेक्ट क्या होता है। एनोइंग इंसेक्ट, ये जो एनोइंग इंसेक्ट्स होता है ये खिंचाने और चिढ़ने वाला कीट होता है, ठीक है। ये कैसा होता है? खिंचाने और चिढ़ने वाला कीट होता है, मतलब ये इसकी उपस्थिति से मनुष्य और जो पशु होते हैं खींच चिढ़ उठते हैं, खींच उठते हैं। काकरोच, लाल काली चींटी होती है, झिंगूर होती है, उसको देखते ही अजीब से फीलिंग आती है मन में, ठीक है। दूसरा आता है जिसको आप लोग बोलते हैं parasitic insect, parasitic insect, parasitic insect परजीवी कीट। कुछ कीट मनुष्य और पालतू पशुओं के शरीर को ही अपना घर बनाते हैं, इसी से भोजन प्राप्त करते हैं, इन्हें परजीवी कीट कहते हैं, ठीक है। इसमें दो प्रकार की आ, कीट आपको देखने को मिलेंगे, एक होता है एक्टोपैरासाइट और दूसरा होता है एंडोपैरासाइट। एक्टो मतलब जो शरीर के बाहर उपस्थित रहता है, मनुष्य और पशु के शरीर के बाहर रहता है, समय समय पर उनका रुधिर चूसने वाला रहता है, जैसे लूज होता है जिसको जू बोलते हैं आप लोग, पेडिकुलस की प्रजाति आती है, फ्लीस बोलते हैं जिसको पिस्सू बोलते हैं आप लोग, खटमल की एक प्रजाति है, जीनो जीनोपसीला करके आता है, खटमल बेड बग होता है, सिमेक्स चीलर वगैरह होता है, जो एक्टो बाह्य परजीवी के रूप में होता है। लूज एक नाम मैं यहाँ पर नोट करा देता हूँ, लूज एंड then fleece, मतलब जू और पिस्सू मैंने बता दिया। खटमल बेड बग भी लिख सकते हैं आप लोग। ये बाह्य परजीवी के रूप में होते हैं, बाहर से रक्त का भक्षण करते हैं। अंतः परजीवी एंडोपैरासाइटिक मनुष्य और पशुओं की त्वचा के अंदर घुसकर घाव बना देते हैं, वहीं पर अंडे देते हैं घाव में। और भेड़ व घोड़ों की बघई मच्छियाँ, इसका अच्छा खासा एग्जाम्पल आपने देखे होंगे, उसके अंदर प्रवेश करते हैं स्किन के अंदर, घोड़ों और और भेड़ के अंदर, और अंदर ही अंदर एक घाव बना देता है, घाव में अंडे देती है और वहाँ से मक्खियाँ निकलती हुई आपको दिखाई दे सकती है। बड़ा भयानक स्थिति आपको देखने को मिल सकती है, ठीक है। नेक्स्ट आता है थर्ड, इसमें और जैसे बात करें हम लोग तो कुछ होता है विनोमस इंसेक्ट करके आता है, विनोम, विनोमस इंसेक्ट इंसेक्ट जहरीले जहरीले कीट के, इसमें कई ततैया आता है हनी बीज वगैरह आता है, बर्री, बर बोलते हैं, वास्प बोलते हैं जिसको आप लोग, जिसमें डंक होता है, मनुष्य और पशुओं को शारीरिक पीड़ा पहुंचाते हैं। कई इंसेक्ट इंसेक्ट में कई एंट वगैरह में है, मॉस्किटो वगैरह में, उसके काटने से भी खुजली और जलन होती है, आपने देखे होंगे। ब्लिस्टर बिटल लेटा करके आता है, इसके शरीर से निकले स्राव से मनुष्य के शरीर पर फफोले पड़ जाते हैं। ब्लिस्टर बिटल के शरीर से एक स्राव निकलता है और मनुष्य के शरीर पर अगर आ जाए वो स्राव या वो पदार्थ, तो मनुष्य के शरीर पर फफोले पड़ जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट इसमें आता है disease carrier insect. Disease carrier insect मतलब रोगवाहक कीट के रूप में संक्रामक, भयंकर संक्रामक रोगों के वायरस और जीवाणु का संवहन करने वाले होते हैं मनुष्य और पालतू में। ठीक है, तो ऐसे कई कीट आते हैं। इसमें क्या क्या आएगा, जैसे एक होगा जिसको आप लोग कहेंगे हाउस फ्लाई, ये तो जानते ही हैं मक्खी के द्वारा रोगों का संचरण कैसे होता है, आपने छोटे छोटे क्लास में पढ़ा होगा, पहले भी पढ़ा होगा। हाउस फ्लाई बोलते हैं जिसके, इसके द्वारा अतिसार है, पेचिस है, सुजाक है, कोढ़ है, तपेदिक है, टाइफाइड वगैरह है, ये सारे का फैलाव इसके द्वारा होता है। ठीक है, नेक्स्ट इसमें आपको देखने को मिल सकता है मॉस्किटोस। ये जो मॉस्किटोज है, इस, इसके कारण मलेरिया, फाइलेरियासिस, जो दंडक ज्वर बोलते हैं ना, एक विशेष प्रकार का फीवर, येलो फाई येलो फीवर भी होता है, पीतक ज्वर होता है, वो सब मॉस्किटोज़ की वजह से फैलता है। मॉस्किटो ही संचरण करता है, ट्रांसमिशन करने में मददगार होता है इसमें। ठीक है, रेड फ्लिया जानते हैं, रेड फ्ली जानते हैं, चूहा फ्लाई बोलते हैं जिसको, चूहा फ्ली बोलते हैं। ठीक है, रेड फ्ली, ठीक है, जिनोफिला करके एक प्रजाति आती है जो कि चूहे में, चूहे की स्किन में पाई जाती है, प्लेग उत्पन्न करता है, प्लेग नामक घातक बीमारी उत्पन्न करता है। ठीक है, एक होता है जिसको आप लोग बोलते हैं सीसी मच्छी, सॉरी मक्खी बोल, मक्खी कहते हैं आप लोग, सीसी फ्लाई बोलते हैं। ठीक है, कई बार टसे टसे फ्लाई भी पढ़ देते हैं इसको। अफ्रीका का घातक निद्रा रोग उत्पन्न करता है ये। ठीक है, एक होता है sand fly, sorry sand fly, ये जो सैंड फ्लाई है, ये सैंड फ्लाई मक्खी काला आजार और फोड़े का रोग फैलाती है। फोड़े फुंसी जो होता है ना, सैंड फ्लाई की वजह से होता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है बेड बग, ऊपर जो पढ़े थे ना बेड बग, एक्टोपैरासाइट में पढ़े थे बेड बग। बेड बग खटमल बोलते हैं जिसको, या इसके कारण टाइफस रोग होता है, सिंह ज्वर वगैरह होता है, कोढ़ फैलाने में मददगार कीट होता है ये। नेक्स्ट आता है इसमें लूज या जुएं जानते हैं आप लोग, लूज, ये जो जुएं होते हैं, शरीर का जुआ होता है, ये टाइफस रोग, ट्रेंच ज्वर है, रिप्लेसिंग है, ये ऐसे खतरनाक डिसीज़ को उत्पन्न करने वाले और फैलाने वाले होते हैं। ठीक है, तो ये है दूसरा ह्यूमन एंड पेट एनिमल्स के लिए। तीसरा प्रकार की जो इसमें कैटेगरी होती है जो हानिकारक कीट में आप पढ़ने को मिलता है, आ, सी नंबर का, तीसरे नंबर का ये है उपयोगी वस्तुओं के विनाशकारी कीट।
उपयोगी वस्तुओं के लिए विनाशकारी कीट, harmful harmful insect for useful product ऐसा लिख देता हूँ मैं। ये मतलब जो उपयोगी वस्तु होते हैं, जो उपयोगी उत्पाद होते हैं, उसको नष्ट करने वाले कई कीट आपको देखने को मिलेंगे। तो इसमें क्या-क्या कीट देखने को मिल सकते हैं आप देखिए। इसमें एक मिलेगा जिसको आप लोग कहते हैं खाद्य पदार्थों को फूड पेस्ट बोलते हैं, जिसको हम लोग फूड पेस्ट के नाम से जानते हैं, खाद्य पदार्थ को नष्ट करने वाला कीट। इसमें घुन वगैरह खपटा वीविल्स बोलते हैं जिसको, बीटल्स एक ट्राइबोलियम जानते हैं, गोबरेला जो कि घुन कीड़े के नाम से मशहूर है। सुरहरी बोलते हैं, मौत सुरही बोलते हैं ना आप लोग, धान में जो कीड़े होते हैं जो धान को धीरे धीरे करके खोखला कर देता है। गेहूँ, चावल, चना, मटर के दानों में छिद्र करके अंडरोपण करते हैं और अंडों से निकले लार्वा दानों को भीतर से भीतर खाकर खोखला कर देता है। ठीक है, एक होता है जिसको बोलते हैं टर्माइट्स। टर्माइट्स तो आप लोग जानते ही होंगे, दीमक, लकड़ी पुस्तकों को नुकसान पहुंचाते हैं। ठीक है, इसमें और आता है सिल्वर फीस बोलते हैं जिसको आप लोग, सिल्वर, अब ये पानी में तैरने वाले फीस नहीं है, याद रखना। लैपिस्मा बोलते हैं, रजत मक्खी बोलते हैं जिसको। ठीक है, ये जो सिल्वर फीस या लैपिस्मा है, ये पुस्तक, कागज और फोटो आदि को अंदर ही अंदर खाकर स्टार्च ग्रहण करती है, मतलब धीरे से उसको ख़त्म ही कर देती है। ठीक है, नेक्स्ट आपको देखने को मिलेगा क्लॉथ मोथ, क्लॉथ मोथ करके देखने को मिलेगा, अर्थात वस्त्र पतंगी बोलते हैं जिसको, या ऊनी वस्त्रों में छिद्र कर देती, दवाई, तंबाकू, सिगरेट आदि पर आक्रमण करने वाली कीट के रूप में रहती है। तो ये सारे कंटेंट जो अभी आपने पढ़ा, ये पूरा का पूरा कंटेंट हार्मफुल और डिसएडवांटेज ऑफ इंसेक्ट है। ठीक है, पहले नंबर में आपने पढ़ा था डिसएडवांटेज ऑफ इंसेक्ट, अब आपको दूसरा पहलू भी जानना चाहिए, मतलब advantages of advantages of insect insects, क्या लाभ हो सकता है आपको देखिए। <clears throat> ये भी बहुत सिंपल है, कीटों से क्या-क्या लाभ हो सकता है, इसके, इसको कुछ श्रेणी में हम बांट सकते हैं चाहें तो। ठीक है, फर्स्ट तो कैटेगरी अपन यहाँ पर डिवाइड करते हैं उपयोगी वस्तुओं के उत्पादक कीट के लिए, मतलब फॉर प्रोडक्ट लिख देता हूँ मैं, फॉर प्रोडक्ट। ठीक है, प्रोडक्ट प्रोडक्शन के लिए, प्रोडक्ट प्रोडक्शन के लिए कहने का मतलब कई प्रकार के उत्पाद आप किन से किससे प्राप्त करेंगे। ठीक है, जैसे आप सिल्क वर्म मोथ जानते होंगे, सिल्क वर्म मोथ जानते होंगे, जिसको, आ, इसकी प्रजाति बॉम्बेक्स मोराई है, रेशम कीट का पतंगा बोलते हैं, रेशम कीट का पतंगा बॉम्बेक्स मोराई इसकी प्रजाति है। सिल्क, सिल्क वर्म मोथ रेशम प्राप्त करने के लिए रेशम कीट को पाला जाता है। ठीक है, दूसरा आपको देखने को मिलेगा हनी भी जानते होंगे, मधुमक्खी है। मधुमक्खी को आजकल औद्योगिक उत्पादन करने के लिए पाला जाता है इंडिया में। एपिस इंडिका की काफ़ी सारी प्रजाति को पाला गया है, Apis mellifera, Apis indica, Apis dorsata, Apis dorsata, ऐसा करके बहुत सारे मधुमक्खी जिसको पाला जाता है, जिसकी सहायता से शहद, हनी और दूसरे प्रकार की औषधियाँ उनकी छाती से प्राप्त की जाती हैं। ठीक है, एक होता है लॉक इंसेक्ट, लाख कीट बोलते हैं गाँव की भाषा में, ग्रामीण भाषा में आपने देखे होंगे लाख इंसेक्ट, लसिफर लाका बोलते हैं जिसको, वो इसमें आपको देखने को मिल सकता है। ठीक है, इसमें लाख प्राप्त होता है, लाख से ग्रामोफोन बनता है, टेप रिकॉर्डर बनता है, कई प्रकार के बच्चों के खिलौने, चूड़ियाँ वगैरह बनता है इससे। ठीक है, एक होता है आ, कोनियल बाग बोलते हैं जिसको हम लोग, कोकिनियल बग, ये जो कोकिनियल बग है, कोकिनियल बग, लाही अर्थात कोकिनियल बग, डैक्टिलोपियस कॉस कॉसियस करके एक प्रजाति आती है, एक गहरे लाल रंग का कीट होता है। इसके जो सूखे शरीर होते हैं उसको पीस कर एक लाल रंग बनाते हैं, जो लाहिया कोकियल कहलाता है। ठीक है, ये फीमेल के या औरतों के जो मेंस्ट्रुएशन साइकिल है उस दौरान उसमें लगाने के काम आता है और इसका उपयोग जो कॉस्मेटिक प्रोडक्ट बनाने के लिए भी इसका उपयोग करते हैं, लाही का उपयोग करते हैं। कुछ वाइन्स वगैरह में कुछ दवाओं को रंगने के लिए भी, वूपिंग कफ आदि के उपचार में भी काम आता है। कुकुर खांसी बोलते हैं ना इसको, उसमें कोकिनियल बग का लाही का उपयोग किया जाता है, लाल रंग का कीट होता है ये। नेक्स्ट आता है इसमें, इसको बोलते हैं हम लोग फफोला गुबरेला, इसको बोलते हैं ब्लिसियर बीटल बोलते हैं, ब्लेसियर बीटल बोलते हैं, लिट्टा, फफोला गुबरेला। इसके रक्त से कैंथराइडिन नामक दवा बनाई जाती है। क्लियर है, ये हो गया उपयोगी वस्तुओं के उत्पादक कीट हो गया। ठीक है, नेक्स्ट इसमें आपको देखने को मिलता है फॉर पॉलिनेशन के लिए। पॉलिनेशन, आप जानते हैं कि कई कीट ऐसे होते हैं जो परागण में मदद करता है, पॉलिनेशन करने वाले कीट होते हैं। कई पुष्प, पुष्प क्या होता है, आकर्षक होता है, अट्रैक्टिंग पावर वाले होते हैं, अच्छी स्मेल आती है, उसमें खुशबू आती है। मधुमक्खी, तितली, पतंग और गुबरेले आदि कीटों के द्वारा संपन्न होता है। ठीक है, नेक्स्ट इसमें होता है कुछ खाए जाने वाले कीट भी होती है फॉर फूड, फूड के लिए, भोजन के लिए भी कई कीट होती है। जैसे किसके भोजन के लिए, कुछ एवीज है, आप घर में पक्षियाँ पाल के रखे हुए हैं, मुर्गे पाल के रखे हुए हैं, मछलियों के चारे के लिए झींगुर और पतंगे कुछ जाति को भोजन के रूप में उसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट आपको देखने को मिलता है हानिकारक कीटों को नष्ट करने वाले भी कीट होते हैं। ठीक है ना, फॉर हार्मफुल इंसेक्ट, मतलब हानिकारक कीटों को नष्ट करने वाले कीट, जैसे ड्रैगन फ्लाई होता है, जल कीट होता है, अनेक हानिकारक मच्छरों को खाकर नष्ट कर देते हैं। इसी प्रकार कई जो बग होते हैं, सॉरी हाँ, गुबरेला वगैरह होते हैं, जो फ्लाई वगैरह होते हैं, ततैया वगैरह होते हैं, जो कृषि के लिए हानिकारक कीट है उसके अंडों को, लार्वा को, वेस्ट को खाकर नष्ट करने वाले होते हैं। ठीक है, कुछ कीट ऐसे होते हैं जो स्क्वेंजर होते हैं, मतलब आप कह सकते हैं स्क्वेंजर जेट्स होते हैं, मतलब स्वच्छता प्रेमी होते हैं, सफाई करने वाले कीट होते हैं। कुछ मक्खियाँ, गुबरैले, काकरोच आदि के लार्वा और वयस्क घर लार्वा जो एडल्ट होते हैं इन कीड़ों के, और अन्य स्थानों पर सड़ी गली वस्तुओं को खाकर उन्हें सरल पदार्थों में बदलकर सफाई का कार्य करते हैं। कहने का मतलब यहाँ पर आ, आ, उसको डैमेज करके उनके अवयवी भागों में तोड़ने का काम करते हैं। ठीक है, तो ये था कंप्लीट इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ इंसेक्ट। आप अच्छे से तैयार कर लीजिए इसको। मैंने पूरा सीरियल और नंबर में सारी चीज़ें बता दी है आपको कि इंसेक्ट में क्या है, ह्यूमन बींग्स के लिए क्या है, एनिमल्स के लिए क्या हानिकारक है, फ़ायदा भी मैंने बताया। फ़ायदे के लिए आपको अलग-अलग वीडियो फिर से अलग-अलग प्रकार के इंसेक्ट में आपको दिखाई देगा। ठीक है, ये वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि नई वीडियो की जानकारी आपको मिल जाए। आज की वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो फिर से मिलेगा। Thank you so much.